Hello friends, welcome to my channel Eyes Everywhere. दोस्तों, हमारे हिंदू धर्म में धनतेरस का काफ़ी महत्व है। इस दिन से Diwali का त्यौहार शुरू हो जाता है और इस दिन खास तौर पर लोग खरीदारी करते हैं। ऐसी मान्यता है कि इस दिन खरीदारी करना शुभ होता है। दोस्तों, इसलिए मकान की बुकिंग से लेकर गाड़ियाँ और जेवर इस दिन खरीदना शुभ माना गया है। बहुत सारे लोग अपनी क्षमता से अनुसार खरीदारी करते हैं, लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हो कि इस दिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसे खरीदना अशुभ माना गया है? नहीं जानते हो ना तो कोई बात नहीं, आज के ये वीडियो देखते रहिए। आज के ये वीडियो में मैं आपको इसी टॉपिक पर बात करूंगा। लेकिन दोस्तों, शुरू करने से पहले अभी तक आपने मेरी चैनल सब्सक्राइब नहीं की है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरे आने वाली सभी technical and non technical video की नोटिफिकेशन जल्दी से मिले। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जिन जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि क्या खरीदना शुभ है, सही है। पहला पॉइंट है वो है सोना चांदी। खास तौर पर चांदी खरीदना शुभ माना जाता है क्योंकि यह धन देवता कुबेर को प्रिय है। दूसरा पॉइंट की बात करें तो इस दिन पानी भरने का कोई भी बर्तन खरीदना शुभ माना गया है। तीसरे पॉइंट की बात करें तो इस दिन गणेश और लक्ष्मी जी की मूर्तियां खरीद सकते हैं जिनकी Diwali के दिन पूजा होती है, और मिट्टी के दिए भी खरीद सकते हैं। चौथा पॉइंट की बात करें तो इसके अलावा घर की ज़रूरत का सामान जैसे कि टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन भी खरीद सकते हैं। पांचवा पॉइंट की बात करें तो लक्ष्मी जी का श्री यंत्र खरीदना शुभ माना गया है। छठा पॉइंट की बात करें तो धनतेरस के दिन नया झाड़ू खरीदना चाहिए। मान्यता के अनुसार झाड़ू नेगेटिविटी को दूर करता है। अब बात कर लेते हैं कि ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो हमें नहीं खरीदनी है। पहला पॉइंट की बात करें तो धनतेरस के दिन लोहे से बनी कोई भी चीज़ न खरीदे। ज्योतिष के अनुसार लोहे को शनि का कारक माना गया है, इसलिए इस दिन लोहे की कोई भी चीज़ खरीदने से शनि का प्रकोप आ सकता है। दूसरे पॉइंट की बात करें तो लोहे की तरह एल्यूमिनियम पर भी राहु का प्रभाव होता है, इसलिए एल्यूमिनियम के बर्तन या कोई सामान धनतेरस के दिन घर पर न लाए, यह अशुभ माना गया है। तीसरा पॉइंट की बात करें तो कांच से बनी सुंदर चीज़ें देखकर आपका मन भी ललचा जाता है, लेकिन धनतेरस के दिन इन्हें खरीदने की भूल न करें। कांच का संबंध सीधा राहु से होता है। चौथा पॉइंट की बात करें तो आमतौर पर लोग इस दिन स्टील के बर्तन खरीद लेते हैं, जो सही नहीं है। स्टील भी राहु का कारक होता है, इसलिए इस दिन स्टील के बर्तन घर पर नहीं लाए। धनतेरस के दिन प्राकृतिक धातु ही शुभ मानी गई है, जबकि स्टील मानव निर्मित है। पांचवा पॉइंट की बात करें तो इस दिन काले रंग की कोई भी वस्तु खरीद कर घर पर न लाए। काला रंग हिंदू धर्म में शुभ माना नहीं गया है।
छठा पॉइंट की बात करें तो Diwali में उपहार लेने और देने की परंपरा है, लेकिन धनतेरस के दिन किसी को कोई गिफ्ट न दे। ऐसा इसलिए क्योंकि किसी के लिए उपहार लेने के लिए आप अपने पैसे खर्च करते हैं और वह भी धनतेरस के दिन, यानी आप अपने घर की लक्ष्मी किसी और को दे रहे हैं, जो काफ़ी अशुभ माना गया है। इसलिए गिफ्ट को कभी भी धनतेरस के दिन न खरीदे, उसके पहले या बाद में खरीद ले। तो दोस्तों, ये कुछ बातें थी जिन्हें हमें धनतेरस के दिन खरीदना है और नहीं खरीदना है। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है, यूज़फुल लगी है, तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करना मत भूलें, जिससे दूसरों को भी ये बात पता चले। तो आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक थैंक यू.